वेल, कहते हैं कि जो एजुकेशन होता है वो सबसे बड़ा हथियार होता है, इससे तुम अपनी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हो। लेकिन बेटा बात सिंपल सी कि तुमको वो हथियार अच्छे से चलाने आना चाहिए। तो जैसे मैं कहूँ कि बेटा इस समय जो है आपका एसएससी ने फेज 11 की वैकेंसी निकाली है, जिसमें कि बहुत सारे जो इंजीनियर्स डिप्लोमा होल्डर्स हैं और जो आपके बीटेक होल्डर्स हैं बेटा वो एलिजिबल हैं कि नहीं है, उनके लिए उनको बेटा बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रही है। तो बेटा वो क्या है, ज्ञान का अभाव है। तो बेटा बात यही है कि बेटा लोग तो बहुत कुछ जानते हैं, बट उसको एक जो हमको जानना चाहिए एक्चुअल में एज अ स्टूडेंट वो नहीं जानते हैं। तो यार चिंता क्यों कर रहे हो, मैं आप ना बताने के लिए। तो देखो यार एक क्वेश्चन उठता है माइंड में सबके कि सर अभी अभी जो फेज 11 की जो ये वैकेंसी निकली है जिसमें कि डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही एलिजिबल हैं। देखिए बेटा मैं एक भी यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, जो बच्चे बेटा बीटेक किए हुए हैं तो एसएससी या किसी भी सेंट्रल लेवल के एग्जाम का जो एसएससी कोई भी जेई का एग्जाम निकालता है उसमें बीटेक वाले अपने आप बाय डिफॉल्ट एलिजिबल होते हैं और डिप्लोमा वाले तो होता ही है। बेटा यहाँ पर सबसे बड़ा क्वेश्चन एक आ रहा है बच्चों के माइंड में सर कि भैया हमको बताइए सर जो हमने अप्रेंटिस किया है क्या उसको एज ए एक्सपीरियंस काउंट करते हैं हम लोग? बिकॉज बहुत सारी वैकेंसी पोस्ट निकली हुई है एसएससी में फेज 11 में जिसमें कि एक्सपीरियंस मांग रहा है। बेटा यही मैं बताना चाहता हूं कि ये जो बेटा एक्सपीरियंस अप्रेंटिस को एक्सपीरियंस माना जाता है कि नहीं माना जाता, तो बेटा ये बिल्कुल बेटा एक्सपीरियंस इसको कंसिडर किया जाता है। इसलिए जो बच्चे अप्रेंटिस कर रखे हैं, चाहे वो डिप्लोमा वाला होल्डर हैं चाहे बीटेक होल्डर है, बेटा जिन्होंने कहीं से भी अप्रेंटिस किया हुआ है एक साल का, तो बेटा आप लोग एक साल जिसमें एक्सपीरियंस मांगा है उसको बिंदास भरिए, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए बेटा कि आप लोग को बस अपना ज्ञान अपनी पावर पता होना चाहिए। तो बेटा मैं ये मैं हवा में नहीं कह रहा हूं, आपको क्या करना बेटा सिंपली चुपचाप से जाना है सेंट्रल लेवल का जो बेटा आपका ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट की वेबसाइट पे, उसमें नेशनल अप्रेंटिस ट्रेनिंग स्कीम के बेटा आओगे पेज नंबर 15 16 पाइएगा, उसमें उसने क्लियरली लिखा हुआ है कि बेटा जो 1 ईयर का ट्रेनिंग पीरियड होता है यहाँ पर अप्रेंटिस का, उसको हम लोग वर्क एक्सपीरियंस कंसिडर करते हैं। इसलिए चाहे आप बीटेक की के बाद आपने अप्रेंटिस किया हुआ, चाहे डिप्लोमा के बाद अप्रेंटिस किया है, तो जितने भी सेंट्रल लेवल एग्जाम होते हैं जो कि एक साल का एक्सपीरियंस मांगते हैं, वहां आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अब स्टेट का वो अलग अलग होता है, लेकिन मैं सेंट्रल लेवल की बात करता हूं बेटा, तो आप लोग ध्यान रखिए फेज 11 जो एसएससी का एग्जाम आपका पोस्ट निकला हुआ है, उसमें जितने भी आपके एग्जाम्स टेक्निकल के पोस्ट हैं उसमें अगर एक साल का एक्सपीरियंस मांग रहा है तो बेटा अगर आपने अप्रेंटिस किया है, चाहे आप बीटेक होल्डर हो चाहे डिप्लोमा होल्डर हो, आप इसको भर सकते हो। दैट्स इट, एकदम सिंपल भाषा में। तो बेटा ऐसी बातें आप लोगों को बहुत कुछ बताते रहेंगे, कोई प्रॉब्लम से बेटा वो कमेंट में पूछ सकते हो, because the thing is that genuine रहेंगे बेटा तो चीजें जेन्युइन आएंगी समझ में। तो बस हम लोग की कोशिश यही होती है कि बच्चों को वो बताया जाए जो कि इंपॉर्टेंट है, उसको छोड़ के हम बकायती कर दें पूरा दिन भर तो कोई फायदा नहीं है। So always remember 1 year apprentice is considered as 1 year experience. So whosoever have done the apprentice, whether you are BTech holder or diploma holder, you are eligible for eligible for the post which are there in SSC phase 11. That's it. Thank you so much. Love you all. कोई भी बेटा डाउट हो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, हम आपको रिप्लाई कर देंगे। God bless you. Thank you so much.